क्या आपने कार्स के रियर व्यू मिरर्स को गौर से देखा है? वहां एक कॉशनरी स्टेटमेंट यानी कि एक सावधानी सूचक वाक्य लिखा रहता है कि जो भी आप देख रहे हैं वो जैसा आपको दिख रहा है उससे ज्यादा करीब है। क्या आपने कभी यह सोचा है कि ऐसा क्या होता है उन मिरर्स में जो हमें पीछे से आती गाड़ियां छोटी दिखती है, जिससे वो करीब होने के बावजूद हमें लगता है कि वो ज्यादा दूर है? क्या आपने सोचा है? आपने ऐसा मिरर्स भी देखा होगा जिसमें हमारा चेहरा बड़ा दिखता है। डेंटिस्ट्स भी पेशेंट्स के दांत देखने के लिए ऐसा ही मिरर्स यूज करते हैं जिसमें दांत बड़ा दिखता है। उन मिरर्स में ऐसा क्या होता है कि चीजें बड़ी दिखती है? इन सवालों का जवाब जानने के लिए आपको spherical mirror के बारे में जानना होगा और यह भी जानना होगा कि उसमें इमेज कैसे बनता है। देखिए, पिछले वीडियो में हम लोगों ने spherical mirror कैसा होता है इसके बारे में बात किया था और उसके साथ एसोसिएटेड कुछ टर्म्स के बारे में बात किया था। पर आप चिंता मत कीजिए, अगले दो मिनट में हम उसे रिवाइज कर लेंगे। सबसे पहले देखिए spherical mirror होता कैसा है। नाम से ही आप समझ रहे होंगे कि ये एक spherical object से बना होता है। ये एक हॉलो स्फीयर है, खोखला गोलक। इसे अगर हम इस तरह से काट ले तो हमें ऐसा पार्ट मिलेगा। इसमें एक अंदर की तरफ धंसा हुआ सरफेस मिलेगा जिसे कॉन्केव सरफेस कहा जाता है, और एक सरफेस मिलेगा बाहर की तरफ उभरा हुआ, उसे कॉन्वेक्स सरफेस कहा जाता है। अगर कॉन्केव सरफेस रिफ्लेक्टिंग सरफेस का काम करे तो वो जो मिरर बनेगा उसे हम कहते हैं concave mirror, जैसे कि एक चम्मच का सामने वाला हिस्सा। और अगर कॉन्वेक्स सरफेस मिरर का काम करे तो हम उसे convex mirror कहते हैं, जैसे कि चम्मच का पिछला वाला हिस्सा। अब इस मिरर का जो सेंटर है, जो कि मिरर के सरफेस में होगा, उसे pole कहा जाता है। मिरर का जो सर्कुलर बाउंड्री है उसके डायमीटर को कहा जाता है अपार्चर। यह मिरर जिस स्फीयर का पार्ट है उसके सेंटर को centre of curvature कहा जाता है। इसे मैंने थोड़ा हटा के ड्रॉ किया है ताकि आपको यह कंफ्यूजन ना हो कि centre of curvature mirror का सरफेस का पार्ट है। ऐसा नहीं है, centre of curvature mirror के सरफेस में नहीं होता है। pole और centre of curvature को मिलाता हुआ जो स्ट्रेट लाइन है उसे principal axis कहा जाता है। pole से centre of curvature तक के डिस्टेंस को radius of curvature कहा जाता है। पर किताबों में आपको spherical mirror का फिगर ऐसा दिखेगा।
ये है एक concave mirror. ये इसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस है जिसके पीछे वाले हिस्से को शेड किया जाता है। ये है इसका pole. ये जिस स्फीयर का पार्ट है ये है उसका सेंटर, जिसे centre of curvature कहा जाता है, और ये रहा principal axis. इसी तरह से convex mirror का फिगर आपको ऐसा दिखेगा। ये रहा इसका pole, centre of curvature और principal axis. अब एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, अगर principal axis के parallel light rays concave mirror में इंसिडेंट करता है तो रिफ्लेक्ट करने के बाद वो रेज एक पॉइंट में कन्वर्ज करता है। उस पॉइंट को उस mirror का principal focus कहा जाता है। उसी तरह से principal axis के पैरेलल रेज convex mirror से रिफ्लेक्ट होकर diverge करता है और ऐसा अपीयर होता है मानो कि वो सारे रेज किसी एक पॉइंट से निकला हो। उस पॉइंट को उस convex mirror का principal focus कहा जाता है। अब चलिए देखते हैं कि इन mirrors में किसी object का image कैसे बनता है। तो यहां पर देखिए एक concave mirror है जिसका centre of curvature है, ये, ये इसका pole है और ये इसका principal focus है। सिमिलरली ये एक convex mirror है, ये इसका pole, ये इसका focus और ये इसका centre of curvature. सबसे पहले चलिए देख लेते हैं कि एक point object के कारण इस mirror में image कैसा बनेगा। तो यहां पर ये object जो है बहुत ही छोटा object है, तो इसमें जो लाइट रेज यहां पर इंसिडेंट करेगा वो यहां से रिफ्लेक्टेड होगा, जिसके कारण यहां से चारों डायरेक्शन में, चारों डायरेक्शन में राइट लाइट रेज निकलेगा। वहां से लाइट रेज जब इस mirror में इंसिडेंट करेगा तो वहां से वो रिफ्लेक्टेड हो जाएगा। अब गौर से देखें, जो लाइट रे principal axis का पैरेलल होगा वही सिर्फ focus से पार होगा। बाकी लाइट रेज को देखें तो ये principal axis का पैरेलल नहीं है, जिसके कारण वो सारे focus से पार नहीं होगा। लेकिन, लेकिन ये सारे लाइट रेज जो है एक पॉइंट में जाके कन्वर्ज करेगा। अगर हम किसी screen को, कागज हो या किसी भी तरह का इस तरह का चीज हो जो कि screen का काम करेगा, उसे अगर हम इस रीजन में रखते हैं तो यहां पर उस object का image बनेगा, हमें इस कागज में वो image दिखेगा, क्योंकि यहीं से निकला हुआ लाइट इस पॉइंट में कन्वर्ज कर रहा है, तो इसका जो शेप है, जिस तरह का भी ये object है, वही चीज हमें यहां पर भी दिखेगा। लेकिन अगर हम इस screen को थोड़ा पीछे भी ले जाते हैं तो भी हमें उसका image दिखेगा, लेकिन वो image ब्लर्ड image होगा। जैसे कि इस तस्वीर में आप देखें, ये पंछी जो है आपको क्लियरली दिख रहा है, क्योंकि जब ये तस्वीर खींचा गया उस समय लेंस को एडजस्ट करते हुए इस ऑब्जेक्ट पे फोकस किया गया था, लेकिन इसके पीछे का जो ऑब्जेक्ट है, जैसे यहाँ पर जो डाली है, यहाँ पर जो पत्तियाँ हैं, वो हमें क्लियरली नहीं दिख रहा है। हम डे टू डे लाइफ में नॉर्मल सिनेरियो में कहते हैं ये आउट ऑफ फोकस है। ऐसा ही कुछ इस केस में भी होगा। अगर हम स्क्रीन को पीछे भी ले जाते हैं तो भी इमेज तो बनेगा, लेकिन वो ब्लर्ड इमेज होगा। तो जहाँ पर ये लाइट रेज कन्वर्ज कर रहा है उस पॉइंट में बनता है उसका इमेज। इस तरह के इमेज को real image कहा जाता है, क्योंकि वास्तविक तौर पे अगर आप यहाँ पर स्क्रीन रखते हैं तो ये ऑब्जेक्ट जो है आपको यहाँ पर दिखेगा, इसीलिए इसे real image कहा जाता है। लेकिन अगर मान ले हम किसी ऑब्जेक्ट का, पॉइंट ऑब्जेक्ट का real image पता करना चाहते हैं, उसके लिए क्या हमें बहुत बहुत सारे लाइट रेज ड्रॉ करना होगा? नहीं, इसकी कोई जरूरत नहीं है। सिर्फ दो लाइट रेज से ही काम चल जाएगा। ऐसा क्यों? क्योंकि वो दो लाइट रेज जहाँ पर जाके कन्वर्ज करेगा, बाकी रेज भी वहीं से पार होगा, बाकी रेज उसी पॉइंट से पार होगा। इसका मतलब सिर्फ दो से ही काम चल जाएगा। सिमिलरली एक पॉइंट ऑब्जेक्ट अगर एक convex mirror के सामने हो तो फिर यहाँ से निकला हुआ लाइट जो है इंसिडेंट करेगा इस मिरर पे और फिर रिफ्लेक्टेड होके diverge कर जाएगा। अगर आप इस मिरर में देखें तो आपको ऐसा दिखेगा मानो ये लाइट रेज एक पॉइंट से निकल रहा है। तो आप देखेंगे तो आपको लगेगा ये वो पॉइंट है जहाँ से लाइट रेज निकल रहा है, मतलब आपको इस ऑब्जेक्ट का इमेज इस जगह पे दिखेगा। इस तरह के इमेज को virtual image कहा जाता है, क्योंकि इसे किसी स्क्रीन में हम इंसिडेंट करवा के उस इमेज को देख नहीं सकते हैं, बल्कि अगर हम मिरर में देखें तो हमें वो इमेज दिखेगा। इसीलिए इस तरह के इमेज को virtual image कहा जाता है। अब इसे पता करने के लिए क्या हमें बहुत सारे लाइट रेज ड्रॉ करना होगा? इस केस में भी सिर्फ दो लाइट रेज से ही काम चल जाएगा। लेकिन ऐसा कौन सा दो लाइट रेज हम ड्रॉ करें जिसे ड्रॉ करना आसान हो, कन्वीनियंट हो और जिसे हम आसानी से जो इमेज है उसे पता कर सकते हैं? इसके लिए चार नियम हैं। चलिए देख लेते हैं वो चार रूल क्या-क्या है या नियम क्या-क्या है, जिससे कि हम वो दो लाइट रेज जिसे हमें ड्रॉ करना है वो ड्रॉ कर सके और आसानी से इसका इमेज पता कर सके। तो सबसे पहले देखें, हमें पता है कि अगर कोई लाइट रे principal axis के पैरेलल हो तो फिर concave mirror में रिफ्लेक्ट करने के बाद वो जो reflected ray है वो principal focus से पार होता है। ये आपको पता है, it is by definition. Similarly अगर convex mirror का जो principal axis है उसके पैरेलल कोई लाइट रे हो तो फिर रिफ्लेक्ट करने के बाद ऐसा लगता है मानो वो principal focus से निकला हुआ है। ये पहला नियम है। इसी का उल्टा, अगर कोई लाइट रे principal focus से पार होता है concave mirror के केस में, तो फिर रिफ्लेक्ट करने के बाद वो principal axis के पैरेलल वो रे आगे बढ़ता है। ऐसा क्यों? इसका उल्टा देखें, अगर ये लाइट रे इस डायरेक्शन में ट्रैवल करता तो रिफ्लेक्ट करने के बाद वो principal focus होते हुए पार होता, हमने सिर्फ उसका डायरेक्शन को चेंज कर दिया। सिमिलरली अगर आप convex mirror की बात करें तो कोई लाइट रे अगर उस डायरेक्शन में आगे बढ़ रहा है कि अगर ये mirror न होता तो फिर वो सीधे आगे बढ़ते हुए वो principal focus होते हुए पार होता, तो फिर mirror से रिफ्लेक्टेड होने के बाद वो principal axis के पैरेलली वो आगे बढ़ेगा। अब तीसरे लॉ की बात करते हैं। अगर कोई light ray centre of curvature से पास हो रहा है तो रिफ्लेक्ट करने के बाद concave mirror के केस में रिफ्लेक्ट करने के बाद अपोजिट डायरेक्शन में उसी लाइन में प्रोपगेट कर जाएगा। ऐसा क्यों है? क्योंकि आप गौर से देखें, ये mirror जिस स्फीयर का पार्ट है उस स्फीयर का सेंटर है ये centre of curvature. तो फिर ये जो लाइन मिलेगा ये क्या है लाइन सेगमेंट, ये है इसका रेडियस, इस स्फीयर का रेडियस। और हमें पता है रेडियस स्फीयर के सरफेस में 90 डिग्री का एंगल बनाता है। मतलब ये लाइट रे जो है ये अलोंग द नॉर्मल, इस रीजन में जो नॉर्मल है उसके अलोंग ट्रैवल कर रहा है। दैट मीन रिफ्लेक्ट करने के बाद वो उसी लाइन में प्रोपगेट कर जाएगा। जैसे कि मान ले ये एक mirror है, प्लेन mirror है और ये है इसका नॉर्मल, तो फिर अगर ये इंसिडेंट रे हुआ और ये रिफ्लेक्टेड रे हुआ, ये एंगल अगर एंगल ऑफ इंसिडेंस है और ये अगर एंगल ऑफ reflection है, तो I angle of incidence is equal to angle of reflection. इसका मतलब अगर नॉर्मल के अलोंग कोई लाइट रे ट्रेवल करेगा तो एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या होगा? एंगल ऑफ इंसिडेंस जीरो डिग्री का होगा। और एंगल ऑफ इंसिडेंस जीरो डिग्री का मतलब एंगल ऑफ reflection को भी जीरो डिग्री का होना है, मतलब वो रिफ्लेक्टेड रे जो है इसी लाइन में अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेवल कर जाएगा। सेम लॉजिक आप यहां पर लगाएं तो आप समझ जाएंगे, ये जो है यहां पर जो है mirror पे ये 90 डिग्री का एंगल बना रहा है, मतलब यही नॉर्मल के अलोंग ट्रेवल कर रहा है, इसीलिए रिफ्लेक्ट करने के बाद ये अपोजिट डायरेक्शन में उसी लाइन में आगे बढ़ जाएगा। अगर आप convex mirror के केस में इसे अप्लाई करें तो कोई लाइट रे अगर ऐसा है, मानो अगर mirror ना होता तो ये centre of curvature से पास कर जाता, तो फिर mirror होने के कारण ये जो रिफ्लेक्ट करेगा, रिफ्लेक्ट करने के बाद उसी लाइन में अपोजिट डायरेक्शन में प्रोपगेट कर जाएगा। ये तीसरा नियम है। अब देखिए चौथा नियम, अगर कोई लाइट रे pole पे इंसिडेंट कर रहा है तो फिर रिफ्लेक्ट करने के बाद जो एंगल बनेगा वो ये एंगल एंगल ऑफ इंसिडेंस है, तो ये एंगल ऑफ reflection, ये दोनों एंगल सेम होगा, क्योंकि यहां पर ये जो principal axis है pole पे, ये principal axis नॉर्मल होगा। यहां पर अगर मैं एक बार इसे ड्रॉ करूं तो इस रीजन में, इस जगह पे आप देखें, इस जगह पे ये 90 डिग्री का एंगल बनाएगा। कौन? ये principal axis. तो principal axis ही नॉर्मल है, जिसके कारण यहां पर एंगल ऑफ इंसिडेंस, मतलब इंसिडेंट रे जो principal axis के साथ एंगल बना रहा है और reflected ray जो principal axis के साथ एंगल बना रहा, वो दोनों एंगल सेम होगा। सेम लॉजिक आप convex mirror के केस में भी लगा सकते हैं कि यहां पर ये एंगल जो है और रिफ्लेक्ट करने के बाद एंगल ऑफ reflection, ये दोनों सेम एंगल होगा, सेम मेजर होगा दोनों का। तो इन चार नियमों को फॉलो करते हुए हम बड़े आसानी से किसी भी एक object का image कैसा होगा ये पता कर सकते हैं। ये जो concave mirror है इसमें किस तरह का image बनेगा वो हम पता करेंगे। लेट से कि ये एक point object है, इस point object के कारण जो image बनेगा उसे हमें पता करना है सबसे पहले। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे आसान तरीका क्या होगा, एक लाइट रे हम ऐसा ड्रॉ करेंगे जो principal axis के पैरेलल हो, तो फिर रिफ्लेक्ट करने के बाद वो इसके principal focus से पार होगा। दूसरा लाइट रे हम कैसा ड्रॉ करेंगे, दूसरा लाइट रे हम ऐसा ड्रॉ करेंगे जो कि इसके centre of curvature से पास हो, क्योंकि रिफ्लेक्ट करने के बाद वो उसी लाइन में अपोजिट डायरेक्शन में प्रोपेगेट कर जाएगा। यहां पर आपको लग सकता है कि ये जो लाइट रे है, ये लाइट रे तो ट्रैवल करते हुए mirror को बिना छुए, बिना टच किए ये तो आगे बढ़ जाएगा, तो फिर ये रिफ्लेक्ट होके वापस कैसे आएगा? ऐसा नहीं है, ये सिर्फ हम ये पता कर रहे हैं कि image कहां पर बनेगा। भले ही ये वापस ना आए, लेकिन बाकी लाइट रेज जो यहां पर इंसिडेंट करेगा mirror में, फिर रिफ्लेक्ट होके वापस जाएगा, वो इसी पॉइंट से वापस जाएगा। हम उस पॉइंट को पता कर रहे हैं। तो इसके लिए ये जरूरी नहीं है कि ये लाइट रे आगे बढ़ के mirrors में इंसिडेंट करके रिफ्लेक्टेड होके वापस आए। ये आपको बता रहा है कि इस जगह पे image बनेगा ही, भले ही ये लाइट रे वापस आए या ना आए, बाकी लाइट रेज तो है जो कि उसी पॉइंट से पार होगा। तो इसका जो image है, ये image इस जगह पे बनेगा। अब हम एक दूसरा पॉइंट कंसीडर करते हैं, ये वो दूसरा पॉइंट है। अब इसका image कैसे बनेगा, सबसे पहले एक पैरेलल लाइन ड्रॉ कर लेते हैं principal axis के, जो कि focus से पार होगा, और दूसरा centre of curvature से पार होता हुआ एक लाइट रे हम ड्रॉ कर रहे हैं। तो इस जगह पे बनेगा उस point object का image.
सिमिलरली सेम लॉजिक से आप आगे बढ़े, एक पॉइंट अगर हम इस जगह पे कंसीडर कर रहे हो तो फिर इसका जो इमेज है, ये इमेज वैसे लाइट रे ड्रॉ करके पता करना बड़ा मुश्किल है, असंभव सा है, क्योंकि ये पॉइंट जो है ये पॉइंट principal axis में ही सिचुएटेड है। लेकिन हम यहाँ पर एक लॉजिक लगा सकते हैं और वो लॉजिक लगाते हुए हम ये कह सकते हैं कि इसका इमेज इस जगह पे बनेगा। देखिए इसका रेड पॉइंट ऑब्जेक्ट का इमेज यहाँ पर बना, ब्लू पॉइंट ऑब्जेक्ट का इमेज यहाँ पर बना, तो इस येलो पॉइंट ऑब्जेक्ट का इमेज इसी जगह पे बनेगा। अब आप देखिए एक चीज कि अगर, अगर हम यहां पर तीन पॉइंट ऑब्जेक्ट ना कंसीडर करके हम इस तरह का एक ऑब्जेक्ट कंसीडर करें जो principal axis पे सिचुएटेड हो, इस तरह का अगर ऑब्जेक्ट हो तो फिर ऑब्वियसली उसका इमेज इसी तरह का बनेगा जो आपको यहां पर दिख रहा है। इसका जो टॉप में जो पॉइंट है उसका इमेज यहां पर बनेगा, बीच वाला जो पॉइंट है उसका इमेज यहां पर बनेगा और बॉटम पॉइंट जो है उसका इमेज यहां पर बनेगा। तो होल ऑब्जेक्ट अगर इस तरह का हो तो फिर उसका इमेज इस तरह का बनेगा। तो यहां से हम बड़े आसानी से ये पता कर सकते हैं कि अगर कोई ऑब्जेक्ट principal axis में सिचुएटेड हो तो फिर उसका इमेज कहां पर बनेगा। हमें सिर्फ और सिर्फ इसका जो टॉप मोस्ट पॉइंट है इसका इमेज पता करना होगा। इसका इमेज चलिए पता करते हैं कुछ इस तरह से। तो इसका जो टॉप पॉइंट है उसका इमेज अगर इस पॉइंट में होगा तो हम बड़े आसानी से कह सकते हैं कि इसका इमेज जो है ये इमेज कुछ इस तरह का बनेगा, बनना ही है अगर ये ऑब्जेक्ट principal axis पे सिचुएटेड हुआ तो। तो यहां से देखें हम ये कह सकते हैं कि अगर कोई ऑब्जेक्ट उसका पोजीशन अगर सी centre of curvature के पार हुआ तो, पोल से अगर देखें तो पोल के बाद यहां पर फोकस, फिर centre of curvature, फिर centre of curvature के परे बियॉन्ड centre of curvature अगर कोई ऑब्जेक्ट सिचुएटेड हो तो फिर उसका इमेज जो है वो इमेज हमें क्लियरली दिख रहा है कि centre of curvature और फोकस के बीच बनेगा। अब यहां से ये देखें कि इमेज का जो साइज है वो साइज कैसा होगा, ऑब्जेक्ट से छोटा होगा इमेज का साइज, और जो इमेज है इसका नेचर कैसा होगा, इमेज रियल होगा। ऑब्वियसली ये real image है, इसे हम यहां पर अगर कोई स्क्रीन रखते हैं तो इसे हम वहां पर इंसिडेंट करवा के उस ऑब्जेक्ट को देख सकते हैं, उसके इमेज को देख सकते हैं। तो वो इमेज रियल होगा और साथ ही साथ उल्टा है, देखिए ये सीधा नहीं है, उल्टा है, तो इन्वर्टेड इमेज होगा। अब चलिए इसका पोजीशन थोड़ा चेंज करते हैं और ऑब्जेक्ट को हम centre of curvature में रखते हैं। अब देखते हैं इसका इमेज कैसा बनेगा। सबसे पहले एक light ray parallel to principal axis जो फोकस से पार हो रहा है, और दूसरा लाइट रे हम ऐसा ड्रॉ करेंगे जो कि principal focus होते हुए पार होगा, जो कि ऑब्वियसली रिफ्लेक्ट करने के बाद ये पैरेलल हो जाएगा principal axis के। या फिर आप इसे ऐसे भी ड्रॉ कर सकते हैं इस टॉप से लेते हुए हम अगर यहां से निकला हुआ एक light ray centre of curvature से पास करते हैं तो ऑब्वियसली वो इस पॉइंट से पार हो जाएगा। ऐसा भी आप कर सकते हैं। तो फिर हमें इस टॉप पॉइंट का इमेज जो है वो इमेज हमें यहां पर दिखेगा। दैट मीन जो इमेज बनेगा वो इमेज कुछ इस तरह का बनेगा। यहां पर आप गौर करें, जो इमेज है और ऑब्जेक्ट है दोनों का पोजीशन क्या है, centre of curvature है। मतलब ऑब्जेक्ट को अगर centre of curvature में रखा जाए तो इमेज जो बनेगा वो centre of curvature में ही बनेगा। और यहां पर इमेज का साइज जो है वो ऑब्जेक्ट के साइज के बराबर होगा और साथ ही साथ इमेज जो है रियल होगा और इन्वर्टेड होगा। अब इसके पोजीशन को थोड़ा और चेंज करते हैं। अब ऑब्जेक्ट को हम centre of curvature और फोकस के बीच रखते हैं। एक लाइट रे को हमने इस तरह से पार किया। अब क्या करें, दूसरा लाइट रे, दूसरा लाइट रे को अगर हम यहां से पार करते हैं principal focus से, तो फिर रिफ्लेक्ट करने के बाद वो इस डायरेक्शन में प्रोपगेट कर जाएगा जो कि पैरेलल होगा principal axis के। या फिर आप यहां से centre of curvature होते हुए आप एक लाइट रे ड्रॉ कर दे तो आपको इमेज का पोजीशन मिल जाएगा, टॉप पॉइंट का इमेज का पोजीशन मिल जाएगा। तो फिर हम कह सकते हैं इसका जो इमेज बनेगा ये इमेज कुछ इस तरह का बनेगा। तो अगर ऑब्जेक्ट का पोजीशन centre of curvature और फोकस के बीच हो तो फिर इमेज जो है बियॉन्ड centre of curvature बनेगा, centre of curvature से दूर बनेगा। और साइज जो होगा इमेज का ये एनलार्ज्ड होगा, बड़ा होगा, और इमेज का नेचर रियल होगा और इन्वर्टेड होगा। अब इसके पोजीशन को थोड़ा और चेंज करते हैं और ले जाते हैं इसे फोकस में। तो फिर अब एक लाइट रे हमने ऐसा ड्रॉ किया, दूसरा लाइट रे अगर हम centre of curvature से पास करवाएं या फिर आप यहां pole से भी पास करवा सकते हैं, तो आपको क्लियरली ये चीज दिखेगा कि ये लाइट रेज जो है ये पैरेलल हो गया एक दूसरे के। मतलब ये जो टॉप पॉइंट है, टॉप पॉइंट से निकला हुआ लाइट रेज जो है ये एक दूसरे के साथ पैरेलल होगा, मतलब कहीं भी ये मीट नहीं करेगा। तो हम ऐसे केस में कहते हैं ये इन्फिनिटी में जाके मीट करेगा। तो इस टॉप पॉइंट का इमेज देखे कहां बनेगा, इन्फिनिटी में जाके बनेगा। जब ऐसा कहा जाता है कि इन्फिनिटी में जाके बनेगा, इसका मतलब आप मान लीजिए कि उसका इमेज जो है आपको प्रॉपर इमेज मिलने वाला है नहीं, क्योंकि ये कहीं मीट नहीं करेगा। तो ऐसा कहा जाता है कि इन्फिनिटी में जाके ये मीट करेगा, इसका इमेज कहां बनेगा, इन्फिनिटी में बनेगा, इस तरह से कहा जाता है। आप समझ जाइए इसका उस तरह का शार्प इमेज आपको मिल ही नहीं सकता है।
तो ऑब्जेक्ट का पोजीशन अगर फोकस में हुआ तो इमेज इन्फिनिटी में जाके बनेगा और इमेज का साइज हाईली एनलार्ज्ड होगा। ऐसा चूंकि माना जाता है इन्फिनिटी में जाके इमेज बनेगा, तो इसीलिए आप सोच लीजिए इसी तरह से लाइन आगे बढ़ता जा रहा, बढ़ता जा रहा और इन्फिनिटी में जाके वो मीट कर रहा। आप मान लीजिए ऐसा मीट कर रहा है, तो फिर इसका साइज कितना होगा? बहुत बड़ा होगा साइज, क्योंकि ये जो टॉप पॉइंट है इसका इमेज आपको अगर इन्फिनिटी में जाके मिले, आप इस तरफ बढ़ते जाएं, बढ़ते जाएं, बढ़ते जाएं, बहुत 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 दूर अगर मिले तो समझ जाइए कि इमेज कितना बड़ा हो सकता है। तो कहा जाता है इसका इमेज जो है इसका साइज हाईली एनलार्ज्ड होता है और nature of image real and inverted होगा। अब हम ऑब्जेक्ट को ले जाते हैं पोल और principal focus के बीच। अब देखिए क्या होगा। एक लाइट रे हमने ऐसा ड्रॉ किया जो कि पैरेलल टू principal axis हो, जो कि रिफ्लेक्ट करने के बाद फोकस से पार होगा। अब दूसरा लाइट रे हम ऐसा ड्रॉ कर रहे हैं जो कि centre of curvature से पास हो रिफ्लेक्ट करने के बाद। तो देखिए ये दोनों डाइवर्ज कर रहा है, मतलब ये मीट नहीं करेगा, लेकिन, लेकिन ऐसा लगेगा मानो किसी पॉइंट से ये निकला हुआ हो। इसका जो इमेज बनेगा अगर आप इस जगह से देखते हैं तो आपको ऐसा लगेगा कि, कि ये जो टॉप पॉइंट है इसका इमेज, इसका इमेज यहां पर बन रहा है और यहां से लाइट रेज बाहर निकल रहा है, तो आपको अपीयर होगा ये टॉप पॉइंट जो है ये टॉप पॉइंट यहां पर है अगर आप मिरर में देखें तो। तो फिर इसका इमेज जो बनेगा इसका इमेज पीछे बन रहा है देखिए। और फिर हम ये कहेंगे कि ऑब्जेक्ट का पोजीशन अगर पोल और फोकस के बीच हुआ तो इमेज बिहाइंड द मिरर बनता है। ये virtual image है, इसे हम मिरर में देख सकते हैं लेकिन किसी स्क्रीन में इसे इंसिडेंट करके नहीं देख सकते हैं। और साइज की अगर बात करें तो ये एनलार्ज्ड होगा, बड़ा होगा। और अगर हम नेचर की बात करें इमेज की तो ये वर्चुअल है, real image नहीं है, virtual image है और ये इरेक्ट है, सीधा है। अब देखिए एक स्पेशल केस, अगर हम ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी में रखते हैं तो फिर क्या होगा? इसके टॉप पॉइंट से जो भी लाइट रेज इस तरह से बाहर निकल रहा है, चूंकि ये इन्फिनिटी में है, बहुत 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 दूर है, तो फिर सिर्फ इसी पॉइंट से निकला हुआ लाइट रेज जो है जब इस मिरर में इंसिडेंट करेगा उस समय वो लाइट रेज पैरेलल होगा एक दूसरे के, क्योंकि ये पॉइंट, एक पॉइंट अगर बहुत दूर हो तो फिर वहां से आता हुआ लाइट रेज यहां पर एक दूसरे के साथ जो एंगल बनाएगा वो बहुत छोटा होगा, मतलब एक दूसरे के पैरेलल होगा, लगभग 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 पैरेलल होगा। ये जितना दूर होगा उतना ये लाइट रेज पैरेलल होगा। सिर्फ एक ही पॉइंट से निकला हुआ लाइट रेज की बात कर रहा हूं मैं।
क्योंकि बहुत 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 कम एंगल बनाया हुआ लाइट रेज ही इस जगह पे पहुंच सकता है और वो एंगल एक दूसरे के बीच बहुत कम होगा, बहुत नेग्लिजिबली स्मॉल होगा, टेंड्स टू जीरो होगा, जीरो के करीब होगा, तभी जाके वो लाइट रेज यहां तक पहुंच सकता है। ये लाइट रेज जो है ये तो पहुंचेगा ही नहीं इस mirror तक अगर ये ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी में सिचुएटेड हो। ये ऑब्जेक्ट बहुत दूर है और ये, अ, mirror यहां पर है, तो यहां टॉप पॉइंट से निकला हुआ लाइट रेज, ये लाइट रेज जो है इस mirror तक पहुंच ही नहीं सकता। सिर्फ बहुत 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 क्लोज कम एंगल बनाया हुआ लाइट रेज ही यहां तक पहुंच सकता है, क्योंकि ये mirror जो है बहुत बहुत दूर है इस ऑब्जेक्ट से। तो इस लॉजिक से आप समझ सकते हैं, इस टॉप पॉइंट से निकला हुआ लाइट रेज अगर इस mirror पे पैरेलल हो जाए तो फिर रिफ्लेक्ट करने के बाद वो फोकस से पार होगा, principal focus से। तो यहां से आप ये भी समझ सकते हैं कि इस पॉइंट से निकला हुआ जो लाइट रेज है जो mirror तक पहुंच रहा है वो एक दूसरे का पैरेलल है, मतलब रिफ्लेक्ट करने के बाद वो इसी पॉइंट से पार होगा। सिमिलरली कोई और पॉइंट ले, उसका भी इमेज यहीं पर बनेगा, तो सारा का सारा पूरा ऑब्जेक्ट का इमेज जो है एक पॉइंट में बनेगा जो कि इसका फोकस होगा। तो हम कह सकते हैं कि अगर ऑब्जेक्ट का पोजीशन इन्फिनिटी में हो तो इमेज का पोजीशन फोकस में होगा, और पूरा का पूरा इमेज अगर सिर्फ एक ही पॉइंट में बन जाए तो हम कहेंगे इमेज जो है ये पॉइंट साइज्ड इमेज है, बहुत छोटा है। और नेचर ऑफ इमेज आप कह सकते हैं real image है। अगर हम यहां पर एक स्क्रीन रखें तो हमें ये पूरा का पूरा ऑब्जेक्ट एक पॉइंट में दिखेगा, भले ही वो पॉइंट हो लेकिन हम उसे देख सकते हैं, उसे इंसिडेंट करवा के स्क्रीन में, तो ये real image होगा। तो ये तो था concave mirror में ऑब्जेक्ट को कहां पर रखने से किस तरह का इमेज बनता है। अब चलिए देख लेते हैं concave mirror का यूजेस। सबसे पहले देखिए, नॉर्मली टॉर्च में इस तरह का mirror यूज किया जाता है, क्योंकि यहां लाइट से, अ, जो, जो लाइट रेज है वो निकल के यहां से टकरा के फिर बाहर निकलता है। इस तरह से वो इंसिडेंट कर, करता है इस, इस mirror में और फिर वो बाहर निकलता है, और इस तरह से इस लाइट सोर्स को पोजीशन किया जाता है कि बाहर निकला हुआ लाइट रेज जो है ये एक दूसरे के पैरेलल हो, तो इसके कारण एक स्ट्रॉन्ग बीम हमें मिलता है। मैं यहां पर एक बार ड्रॉ कर दूं, ये लाइट सोर्स है और ये वो concave mirror है। लाइट इस तरह से निकलता है, इंसिडेंट करता है, रिफ्लेक्ट होता है, एक दूसरे के पैरेलल लाइट रेज ये बनाता है, जिससे कि हमें एक स्ट्रॉन्ग पैरेलल बीम हमें मिलता है। तो नॉर्मली टॉर्च में इस तरह का mirror जो है उसे यूज किया जाता है। शेविंग मिरर्स के तौर पे concave mirror को यूज किया जाता है। ऐसा क्यों? क्योंकि हमने थोड़ी देर पहले देखा था अगर mirror concave mirror हो और इसके फोकस और pole के बीच ऑब्जेक्ट रहे तो फिर हमें किस तरह का यहाँ पर इमेज मिलता है? हमें virtual image मिलता है। और virtual image कैसा होता है? virtual image इस केस में बड़ा होता है, ऑब्जेक्ट से वो बड़ा होता है। इस जगह से अगर आप देखें तो आपको इमेज ऑब्जेक्ट से ज्यादा बड़ा दिखेगा। इसीलिए जब हम किसी concave mirror के सामने खड़ा होकर खुद को देखते हैं तो हमें अपना इमेज जो है वो एनलार्ज्ड इमेज दिखता है, जो कि नॉर्मली शेविंग मिरर्स के तौर पे यूज किया जाता है। डेंटिस्ट्स भी इसी तरह का mirror यूज करते हैं, सेम लॉजिक है, इसीलिए दांत भी बड़ा दिखता है। शर्त यही पर है कि ऑब्जेक्ट जो है इस mirror के pole और फोकस के बीच सिचुएटेड हो। फोकस के बियॉन्ड अगर सिचुएटेड होगा ऑब्जेक्ट तो फिर हमें इस तरह का बड़ा virtual image नहीं दिखेगा। ऑब्जेक्ट को फोकस और pole के बीच होना होगा। अब चौथा यूज देखते हैं। इसे यूज किया जाता है सनलाइट को कंसंट्रेट करके हीट प्रोड्यूस करने के लिए सोलर फर्नेसेस में। जैसे कि यहां पर आप देखें, यहां पर एक concave mirror है। इस concave mirror के आसपास अगर आप कागज को ले जाते हैं तो फिर वो कागज जो है वो जल उठता है। ऐसा क्यों है? क्योंकि सूरज से जो लाइट, पैरेलल लाइट बीम आ रहा है, रिफ्लेक्ट करने के बाद वो एक पॉइंट में कन्वर्ज करता है, इसीलिए इस जगह पे वो बहुत बहुत हीट एनर्जी जनरेट करता है, क्योंकि पूरा का पूरा mirror से रिफ्लेक्ट होके पूरा का पूरा लाइट जो है अगर एक पॉइंट में कन्वर्ज कर जाएगा तो उस पॉइंट में बहुत बहुत ज्यादा हीट एनर्जी वो जनरेट करेगा। तो ये था कुछ concave mirror के यूजेस। अब चलिए देख लेते हैं convex mirror, यहां पर किस तरह का इमेज बनेगा, ऑब्जेक्ट कहां होगा तो किस तरह का इमेज बनेगा। सबसे पहले ऑब्जेक्ट को रखते हैं इन्फिनिटी में, तो फिर यहां इसके टॉप से निकला हुआ जो लाइट रेज है वो जो इस mirror तक पहुंचेगा ऑब्वियसली वो एक दूसरे के पैरेलल होगा। तो फिर ये रिफ्लेक्ट करने के बाद जो डाइवर्ज कर रहा है, ऐसा लगेगा मानो वो एक पॉइंट से डाइवर्ज कर रहा है। तो हम कह सकते हैं चाहे इस बॉडी में, ऑब्जेक्ट में पॉइंट कहीं पर भी हो, उसका जो virtual image बनेगा वो virtual image इस पॉइंट में बनेगा। तो यहां से ये क्लियर है कि ऑब्जेक्ट अगर इन्फिनिटी में हो तो पूरा ऑब्जेक्ट का इमेज कहां पर बनेगा, फोकस में बनेगा। ऑब्वियसली वो फोकस बिहाइंड द mirror है। और size of image highly diminished होगा, क्योंकि पूरा का पूरा ऑब्जेक्ट जो है वो एक ही पॉइंट में उसका इमेज बनेगा, तो highly diminished point sized image होगा। और नेचर ऑफ इमेज ऑब्वियसली ये virtual image है, तो इसका नेचर वर्चुअल होगा। अब इसके पोजीशन को थोड़ा चेंज करते हैं और इसे इस mirror के आसपास ले आते हैं। तो फिर देखें यहां पर लाइट रे जो रिफ्लेक्ट करके, पैरेलल जो लाइट रे है principal axis के, वो रिफ्लेक्ट करके जो बाहर की तरफ डाइवर्ज करेगा वो ऐसा लगेगा मानो वो इसके फोकस से निकला हो।
अब अगर हम एक ऐसा लाइट रे ड्रॉ करें जो कि आगे बढ़ते हुए अगर ये mirror ना होता तो centre of curvature से पास हो जाता, तो फिर रिफ्लेक्ट करने के बाद वो उसी लाइन में अपोजिट डायरेक्शन में आगे बढ़ेगा। तो ऐसा लगेगा मानो ये जो टॉप है, ये टॉप उसका इमेज बनेगा इस जगह पे। उस टॉप से निकला हुआ लाइट रेज रिफ्लेक्ट करने के बाद जिस डायरेक्शन में जा रहा है, ऐसा लगेगा मानो वो सारे लाइट रेज इस पॉइंट से निकला हो। मतलब ये जो virtual image बनेगा इस ऑब्जेक्ट का, वो कहां पर बनेगा? वो इस जगह पे बनेगा उसका virtual image. तो फिर देखिए, अगर ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी और pole के बीच हो, मतलब इस mirror के आसपास कहीं पर हो, इन्फिनिटी में ना हो, बहुत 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 दूर ना हो, इसके आसपास कहीं पर हो, तो फिर इसका इमेज जो है, ये इमेज बनेगा pole और focus के बीच में। ये इसका pole है और ये इसका focus है, pole और focus के बीच बनेगा, बिहाइंड द mirror बनेगा। और साइज ऑफ इमेज ऑब्वियसली ये डिमिनिश्ड है, छोटा है, तो छोटा साइज बनेगा। और साथ ही साथ इसका नेचर देखें, ये virtual image है, इसे हम किसी screen में इंसिडेंट करके नहीं देख सकते हैं, लेकिन अगर हम इस जगह से इसे देखें, इस जगह से हम इसे देखें तो हमें mirror में इस ऑब्जेक्ट का इमेज दिखेगा, हमें लगेगा उसका इमेज यहां पर बन रहा है। ये इमेज वर्चुअल है और साथ ही साथ देखिए ये सीधा है, तो ये इरेक्ट इमेज है। अब कुछ यूजेस देख लेते हैं convex mirror का। यहां पर सबसे कॉमन यूज जो है convex mirror का, वो ये है कि रियर व्यू mirror के तौर पे इसे व्हीकल में यूज किया जाता है। अगर थोड़ी देर पहले जो हमने बात किया उस पे अगर आप गौर करें तो आप ये पाएंगे कि ऑब्जेक्ट कहीं पर भी हो, इन्फिनिटी में ना हो, बस कहीं पर भी ऑब्जेक्ट हो, उसका इमेज जो है उसका इमेज छोटा बनता है। इसी को यहां पर यूज किया जाता है रियर व्यू mirror के तौर पे, क्योंकि आप देखें यहां पर जो इसका इमेज बन रहा, पीछे जो कार है, ये कार हम देख रहे हैं mirror में, वैसे ये पीछे है, तो वो इमेज जो है रियलिटी से छोटा बन रहा है, वास्तव में जैसा दिखना चाहिए उससे वो छोटा बन रहा है। इसीलिए इसका फील्ड ऑफ व्यू जो है, ये फील्ड ऑफ व्यू ज्यादा होता है, हमें ज्यादा चीजें दिखता है। इतना ही एरिया में अगर एक प्लेन mirror होता तो उस प्लेन mirror से शायद हम इतना ही रीजन देख पाते, बहुत कम रीजन देख पाते, लेकिन चूंकि ये convex mirror है इसीलिए इसका फील्ड ऑफ व्यू ज्यादा हो जा रहा। क्यों हो रहा? क्योंकि ये चीजों को छोटा करके हमें दिखा रहा है। तो कम जगह पे, इतना सा जगह पे हमें बहुत सारी चीजें दिख रही है, और चूंकि चीजें हमें छोटी दिख रही है इसीलिए यहां पर एक कॉशनरी स्टेटमेंट लिखा जाता है कि ऑब्जेक्ट्स इन mirror, मतलब जो आपको दिख रहा है यहां पर होना चाहिए image in mirror, so image in mirror are closer than they appear. ये दरअसल करीब है, ये बड़ा दिखना चाहिए था, हमें दिख रहा है छोटा, आप इतना छोटा मत मानिए, वास्तव में ये इससे बड़ा है, मतलब करीब है, ये आपको दिख रहा है छोटा बस, इसीलिए ये कॉशनरी स्टेटमेंट लिखा हुआ रहता है।
आप अगर एक चम्मच से एक ऑब्जेक्ट को देखें तो भी आपको इसका इमेज जो है, ये इमेज आपको ऑब्जेक्ट से छोटा दिखेगा, काफी छोटा दिखेगा। लॉजिक यही है। तो आई होप कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अब अगले वीडियो में हम लोग mirror फार्मूला, मैग्निफिकेशन और साइन कन्वेंशन पे बात करेंगे। उस वीडियो का लिंक आपको यहां पर स्क्रीन पे मिल जाएगा, यहां क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। अब जाते जाते मैं आपको बता दूं कि इस पूरे चैप्टर का जो प्लेलिस्ट है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और स्क्रीन पे मिल जाएगा। तो आई होप कि अगले वीडियो में जरूर मुलाकात होगी। तो मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहें, गुड बाय।